आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पल भगवानों वाच तुम्हारी सर्व स्रेष्ट साधना है बुद्धी को इस्थिर करने की हम सब जानते हैं कि आज मनुस ने अपनी बुद्धी को जितना भटकाया है उतना पहले कभी न यह भटकाया था मनुस बहुत एजुकेटिड हो गया उसके पास बहुत सांसारिक ज्यान हो गया लेकिन उसकी बुद्धी उतनी ही ज़्याद भटक गई और कहीं न कहीं अटक गई तो हम इस वर ये ज्यान प्राप्त करने वाली ब्रह्मण आत्माओं को जो राजियों के स्रेष्ट पत पर चल रहे हैं उन स्रेष्ट आत्माओं को अब अपनी बुद्धी को एक परमातम स्वरूप पर अपने स्वरूप पर इस्थिर कर देना है ये स्थिर्था हमें अनेक शक्तियां प्रदान करेगी ये सबसे बड़ी कला है और ये कला आजाने के बाद अनेक कलाएं स्वत ही जीवन में आ जाती हैं क्योंकि एकागरता बीज है अनेक कलाओं को संपन करने का उनमें संपूर्ण बनने का तो हम चेक कर लें हमारी बुद्धी कहां कहां भटकती है हमारी बुद्धी किदर किदर चिपकी हुई है किन संबंदों में किन पदार्थों में किन इच्छाओं में किन लालसाओं में हमारी बुद्धी फस गई है वहां वहां से उसको निकालें ये काम हमें ज्यान के बल स स्वत्य ही करना है दूसरी चीज हमें अपनी बुद्धी को स्वच्छ भी बनाना है याद करें बाबा ने कहा जब हात की सफाई दिखाने वाले जादूगर्द कमाल दिखा सकते हैं तो बुद्धी की सफाई करने वाली तुम सब महानात्माएं कितने बड़े चमतकार करोगी तो ये सच है कि जो आत्माएं अपनी बुद्धी को पूरी तरह स्वच्छ करके पवित्र करके उसमें इस वरिये खजाने भर लेंगी उसको वरदानों से संपन करेंगी ऐसी आत्माएं इस स्थापना के कारिये में बहुत बड़ा योगदान करेंगी तो हम चेक कर लें बुद्धी को इस्थिर कैसे करना है लेकिन इंपोर्टेंट बात ये भी है कि हम साधनाएं भी बहुत करें हम अभ्यास भी बहुत करें बिना अभ्यास के बुद्धी को इस्थिर नहीं किया जा सकता अब्यास क्या अपने पांचु स्वरूप को विजुलाइज करना परमात्म स्वरूप और बुद्धी को इस्थिर कर देना ब्रह्म लोक में हमें सिवाय सर्व शक्तिवान के और कुछ भी दिखाई ना दे यही अब्यास आज सारा दिन भी हम करेंगे लेकिन आगे चलते हैं थोड़ा बहुत अच्छी बात बाबा ने कही है यदि तुम्हें विश्व महराजन बनना है तो विश्व को सकास दो हमने अपने लिए भी बहुत कुछ कर लिया परिवार के लिए भी बहुत कुछ किया लेकिन अब हमें करना है इस महान देश भारत के लिए और सारी संसार के लिए जो आत्माएं दुखों में अच्छान्ती में समस्याओं में उलजी हुई दुख पा रही हैं जिनको कोई सहरा और ठिकाना मजर नहीं आता वो सिवाबा की और और हम सब की और ट्यासी नजलों से निहार रही हैं हम अपने को ये स्रेश संकल्प दें के मुझे अब रोज विश्व को सकास देनी है छे वजे सवेरे छे या साथ वजे स्याम को दस दस मिनट योग युक्तो कर शक्तियों की पवितरता की श्यान्ती की किरने चहूं और फैलानी है तो आज सारा दिन हम अपने बुद्धी को स्थिर करने के लिए पहला अभ्यास करेंगे मैं आत्मा बहुत तेजस्वी रकूटी सिंगह संपर विराजमान हों अपने स्वरूप को विज्वालाइज करेंगे, देखेंगे, बुद्धी को स्थिर कर देंगे, अर्थात जैसे हम अपने को देख ही रहे हैं, हमसे चार और किरने फैल रही हैं, एक-एक संकल भी साथ में रख लें, फिर सिवाबा को परमधाम में देखेंगे, उस पर बुद बार बार ये अभ्यास करने से हमारी बुद्धी स्थिर होती जाएगी, ओम स्यादी